तो कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। संस्कृत का ये वीडियो नंबर चार रहेगा sanskrit pedagogy का। इसके अलावा हमने आपको कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर भी सॉल्व कराए हैं, कुछ पैराग्राफ। sanskrit pedagogy लिस्ट आप प्लेलिस्ट बना दी गई, जिसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में नीचे मिल जाएगा, देखिए जाकर के देखिए। अभी स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर अगले से। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है आपके सामने, छात्राणाम उच्चारण दोषम दूरीकरणाय भाषा शिक्षकः भाषा विज्ञानस्य कस्मिन् विज्ञाने पारंगतः भूयात्। प्रश्न पूछना क्या चाह रहा है आपसे, ये हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। ऑप्शन है यहाँ पे रूप विज्ञाने, ध्वनि विज्ञाने, वाक्य विज्ञाने, अर्थ विज्ञाने। ऑप्शन का तो मतलब आप समझ ही गए होंगे क्या है ना क्या चाह रहा है। यही फर्क है इंग्लिश में और संस्कृत में। कई बार ये होता है कि अगर आप इंग्लिश की पेडागॉजी सॉल्व कर रहे हैं, कई बार आपको ऑप्शंस ही नहीं समझ में आते हैं कि उसका मतलब क्या हो रहा है। कम से कम संस्कृत में इतना तो आपको अंदाज़ा लग रहा है कि रूप विज्ञाने कह रहा है मतलब रूप विज्ञान, ध्वनि विज्ञाने कह रहा है मतलब ध्वनि विज्ञान, वाक्य विज्ञाने कह रहा है मतलब वाक्य विज्ञान, अर्थ विज्ञाने कह रहा है अर्थ विज्ञान। इसीलिए सीटेट में लोग क्या करते हैं, इंग्लिश की बजाय संस्कृत लेते हैं। लेकिन फिर भी आप डर रहे हैं, डरिएगा नहीं बिल्कुल भी, अच्छा स्कोर आप करेंगे ये विश्वास है हमारा, क्योंकि लास्ट परफॉर्मेंस को देख करके ही हम आपको बता रहे हैं और इसीलिए संस्कृत के वीडियो बना रहे हैं। ट्रिकी वीडियोस, प्लेलिस्ट सभी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर आई बटन में मिल जाएंगे। आंसर इसका क्या आएगा, छात्राणाम यानी छात्रों के उच्चारण दोष को दूर करने के लिए भाषा शिक्षक भाषा विज्ञान किसमें पारंगत होना चाहिए। समझ में आया? छात्रों के उच्चारण दोष को दूर करने के लिए भाषा शिक्षक को किसमें पारंगत होना चाहिए, शिक्षक को किसमें पारंगत होना चाहिए, रूप विज्ञान में, ध्वनि विज्ञान में, वाक्य विज्ञान में या फिर अर्थ विज्ञान में। दूर क्या करना है, उच्चारण दोष, मतलब बच्चा सही से बोल नहीं पा रहा है तो किसमें आप उच्चारण हो तब आप बता पाएंगे। क्या वाक्य विज्ञान इसका सही जवाब होगा? बताइए, आप खुद सोचिए। यहाँ पे आपको बता दें, भाषा भाषा विज्ञान के अंतर्गत जो उच्चारण, ठीक है, आपको अगर उच्चारण में पारंगत होना है तो आपको ध्वनि ध्वनि विज्ञान का ज्ञान होना आवश्यक है, तभी तो आप समझ पाएंगे कि, कि कौन सी ध्वनि से कौन से शब्द बोले जाते हैं, क्या क्या अंतर होता है। तो अगर आपको बच्चों में उच्चारण दोष को दूर करना है तो ध्वनि विज्ञान का ध्वनि विज्ञान की जानकारी होना आवश्यक है। हालांकि किताब में इसका आंसर दिया है सी, जो कि है पूर्णतया गलत। अगर आपके पास कोई किताब है, अगर आंसर सी दिया है तो सही कर लीजिएगा इसको, आंसर आएगा ध्वनि विज्ञान। अगला प्रश्न यहाँ पे, भाषाया पठन समये चेत छात्रः अशुद्धम उच्चारणं करोति तदा करणीयम, यानी भाषा भाषा पठन के समय, ठीक है, कहा क्या जा रहा है, भाषा के पठन या पढ़ने के समय यदि छात्र क्या करता है, अशुद्ध उच्चारण करता है, कोई बच्चा ऐसा है जो अशुद्ध उच्चारण करता है तो हमें क्या करना चाहिए। छात्रम शुद्धोच्चारणाय निर्देशः दातव्यः, शुद्धोच्चारणाय वारं वारं लेखनं करणीयं, शुद्धोच्चारणाय वारं वारं अभ्यासं करणीयम, उचितम दंडम। तो दंड वाली बात गलत हो गई, निर्देश वाली बात क्या सही होगी बताइए। क्वेश्चन नंबर छाछठ, निर्देश देना क्या हो जाएगा, निगेटिव। अब क्या करेंगे हम, दिक्कत बच्चे को उच्चारण में है तो हम लिखने के लिए कहेंगे या अभ्यास के लिए कहेंगे? आप खुद ही बता देंगे कि लिखने से उच्चारण ठीक नहीं होगा। अगर हम बार बार, जैसे बच्चा अगर बच्चा अगर बोल नहीं पा रहा है किसी शब्द को, है ना, जैसे बच्चा खाना को खाना बोल रहा है या ठाना बोल रहा है, ठीक है, तो उसको आप क्या करेंगे, बार बार प्रयास करवाएंगे बुलवा करके, बोल करके कि बेटा बोलो राम। जैसे छोटा बच्चा होता है तो कई बार राम को आम बोलता है, तो हम उससे क्या कहते हैं, बार बार प्रयास बुलवाते हैं, बार बार उससे हम कहते हैं कि बेटा बोलो राम राम राम, ऐसे बुलवाते हैं, ना कि हम लिखवाते हैं। तो बेहतर ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे, वारम वारम अभ्यासः करणीयम, ठीक है, बार बार हम क्या करेंगे, अभ्यास कराएंगे अगर कहीं पे भी बच्चा अशुद्ध उच्चारण कर रहा है तो। वीडियो को आप लोगों ने लाइक क्यों नहीं किया है, जितने लोग देख रहे हैं उतने लाइक होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर सड़सठ यहाँ पे, व्याकरण शिक्षणस्य यत् उद्देश्यः यत् उद्देश्यम वर्तते तत् अस्ति, यानी व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य क्या है, किस ऑप्शन में लिखा है। लेखन सौंदर्यम, भाषा दोषाणाम ज्ञानम, यानी भाषा के दोष को ज्ञान, भाषा के दोष को जानना कह सकते हैं, शब्द भंडार में वृद्धि करना यहाँ पे लिखा हुआ है, श्रवणे दक्षत्व यानी सुनने की जो क्षमता है उसमें विकास करना या सुनने की क्षम, सुनने में दक्ष होना, दक्षत्व मतलब दक्ष होना। तो यहाँ पे व्याकरण हम क्यों पढ़ते हैं, जिससे जो भाषा में जो दोष आ रहे हैं, जो कमियां हैं भाषा में, उसको हम पता लगा पाएँ, उनको दूर कर पाएँ। तो भाषा दोषाणाम ज्ञानम व्याकरण शिक्षणस्य यत् उद्देश्यम वर्तते, आंसर मिलेगा ऑप्शन नंबर बी। हमारा संस्कृत कोई विषय नहीं है, कोई हमने इससे डिग्री नहीं हासिल की, हम आपको पहले ही बता चुके हैं। हाँ, सीटेट क्वालिफाई किया संस्कृत से ही तीन बार, तो बस अपना अनुभव हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। अगर कहीं भी उच्चारण में, व्याख्या में त्रुटि होती है तो हम सॉरी नहीं बोलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखिएगा, आंसर करिए। अब यहाँ पे कुछ हिंदी के प्रश्न हैं, हालांकि यही प्रश्न ट्रांसलेट करके आपसे संस्कृत में पूछे जा सकते हैं, लेकिन अगर हम आपको करवाएंगे तो आप यही कमेंट करेंगे कि सर ये तो फिर आप गलत कर रहे हैं, सीटेट में ऐसे क्वेश्चन नहीं आते। तो पहले हम आपको कराते हैं संस्कृत के कुछ और क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी फोर, पाठस्य संवेग परिसर्पणम नामम।
अब इसका मतलब थोड़ा सा आपको कठिन लग रहा होगा प्रश्न देख करके, कहा क्या जा रहा है, कहा यह जा रहा है यहाँ पे देखिए, पाठस्य संवेग यानी पाठ के संवेग परिसर्पण। संवेग परिसर्पण का मतलब क्या होता है अभी हम आपको बताएंगे, ठीक है। संवेग परिसर्पणम नामम निर्दिष्ट सूचनान्वेषणम पाठ्यवस्तुना प्रमुखोद्देश्यम द्रष्टुम शीघ्रावलोकनम असंबद्ध सूचना त्याजनम मंदम मंदम सावधानम चा पाठस्य पठनम, यानी मंद मंद सावधानी से पाठ को पढ़ना, असंबंधित सूचना को त्याग देंगे हम, या फिर पाठ्य वस्तु के प्रमुख उद्देश्य को शीघ्र अवलोकन करेंगे, या फिर निर्दिष्ट सूचना का अन्वेषण करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि पाठ के संवेग परिसर्पण, परिसर्पण का मतलब होता है कि क्या चीज़ ऐसी है जिसका हम परित्याग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यही इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा, सी। मतलब ये हुआ कि असंबद्ध सूचना त्याजनम का मतलब है पाठ में जो भी सूचना है उससे असंबद्ध हो, पाठ से संबंधित ना हो, पाठ से संबंधित ना रखती हो, पाठ से उसका कोई मतलब ना हो। ऐसे ऐसे कुछ चैप्टर होते हैं जिनका कोई मतलब नहीं आपके सिलेबस में रखा जाता है, तो उन्हें क्या करना चाहिए, असंबद्ध सूचना त्याजनम, ठीक है, यही होता है परिसर्पणम का मतलब। यहाँ पे option number C. Question number 75 देखिएगा, छात्रैः कृता सर्वे भाषा दोषाः अध्यापकेन नैव शोधनीयाः यत्। 75वां प्रश्न आपके सामने, छात्रों के लेखन अवश्यत। देखिए छात्रैः कृता सर्वे भाषा दोषाः मतलब छात्रों में क्या है, भाषा दोष है, अध्यापक को क्या करना है, सुधार करना है, तो क्या करेगा। क्वेश्चन नंबर 75, छात्रों द्वारा भाषा दोष के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है। पहला है तदंत दुष्करणम प्रायो दोषा भाषावबोधनम सूचयन्ति दोष शोधनम भाषा बोधनस्य भागो न छात्रा शिक्षकान परिचितुम शोदेशेन दोषान कुर्वन्ति। तो यहाँ पे निगेटिव हो गया, दोषान कुर्वन्, दोष बढ़ा जा रहा तो ये गलत हो जाएगा। आंसर मिलेगा 75 के लिए ऑप्शन नंबर बी, यानी छात्रों द्वारा भाषा दोष प्रायः भाषा के स्पष्टीकरण में विसंगति प्रदर्शित अगर कर रहा है तो क्या करना चाहिए हमें, इस पर अध्यापक द्वारा विशेष ध्यान देना आवश्यक है, ठीक है। मतलब इसको हम क्या करेंगे, अपनी सूचना में रखेंगे, अपने अवबोध में रखेंगे, ठीक है। आंसर मिलेगा आपको यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। हम भागेंगे नहीं दोष से, दोष शोधन भाषा बोधन भागो ना, ठीक है, भागेंगे नहीं हम। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर 76, छात्राणां लेखन कौशलानां संशोधनार्थं निम्नलिखितेषु कः उपायः न समीचीनः। मतलब न समीचीना, ये आपको शब्द कई बार आपको प्रश्न पत्र में मिलेगा। न समीचीना का मतलब होता है कि उपयुक्त नहीं है, कौन सा विकल्प उपयुक्त नहीं है यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 76, आंसर क्या आएगा यहाँ पे। पहला ऑप्शन है लेखन कार्यस्य अंतिम रूपात् पूर्वं प्रथमतः प्रारूप निर्माणं पुनश्च संपादनार्थं छात्रेभ्यः प्रोत्साहनम।
कार्याभिलेख रक्षणे यानी मेंटेनिंग अ पोर्टफोलियो सह आत्मना समूहस्य च संशोधनार्थम छात्रेभ्यः प्रशिक्षणम, या फिर रक्तवर्ण द्वारा, रक्तवर्ण मतलब लाल रंग, ठीक है, छात्रकृत त्रुटि संशोधनम यानी छात्रों की त्रुटियों को संशोधित किया जाए, ना समीचीन मतलब कौन सा उपयुक्त नहीं है। अब देखिए यहाँ पे निगेटिव पॉजिटिव से अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये सहचर्या मतलब चर्चा करना क्या है, पॉजिटिव है, मतलब ये उसका उत्तर होगा। प्रोत्साहन करना क्या है, इसका उत्तर सही होगा। आपको गलत वाला निकालना है, ठीक है। यहाँ पे भी क्या है, छात्रों को प्रशिक्षण करने की बात कही, तीन ऑप्शन सही हैं, लेकिन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है ऑप्शन नंबर सी में, ट्रिक वाले वीडियो में हमने आपको बताया है कैसे आप सही गलत पहचानेंगे। यूट्यूब में लिखिए Sanskrit pedagogy trick by one day exam study, आपको वीडियो मिल जाएगा। तो इसका आंसर मिलेगा आपको छिहत्तर का ऑप्शन नंबर सी, छात्रों के लेखन औसत के संशोधन के लिए छात्र द्वारा किया गया कार्य, छात्र द्वारा किया गया मतलब अगर छात्र, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, छात्राणाम लेखन कौशलानाम, मतलब ये हुआ कि छात्र अगर कुछ लिख रहा है उसका संशोधन करना है तो छात्र जो है लाल रंग का पेन का प्रयोग, लाल रंग का प्रयोग नहीं करेगा, उपयुक्त नहीं है, समीचीन नहीं है। लाल रंग किसके लिए होता है, तो अध्यापक के लिए होता है। यहाँ पे क्वेश्चन में छात्र की बात कही जा रही थी, तो छात्र के लिए लाल रंग का, लाल रंग का प्रयोग उचित नहीं होगा। सॉरी, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का आंसर मिलेगा ऑप्शन नंबर सी। पठन कौशलम, पठन कौशलम अनेन प्रभावितम भवति। पठन कौशल किसको प्रभावित करता है? पाठक, पाठकस्य उद्देश्यस्य आसक्तिस्य एवं पाठस्य काठिन्य स्तरम, यानी पाठ के उद्देश्य को, ठीक है, पाठ के कठिन के स्तर को, मतलब पाठ का जो स्तर होता है उसको, पाठ्य पुस्तकानाम मूल्यम तथा स्वरूपम, पाठ्य पुस्तक के मूल्य और स्वरूप को, छात्रस्य सामाजिकी आर्थिक यानी सामाजिक और आर्थिक से हमें मतलब नहीं होता है पठन कौशल का, संज्ञान स्तर हो सकता था, लेकिन सबसे बेस्ट क्या है, इसमें कई सारी बातें एक में कही गई, बड़ा ऑप्शन है वैसे भी। इसमें क्या कहा जा रहा है कि पठन कौशल पाठक के उद्देश्य, आसक्ति का मतलब होता है, यहाँ पे लिखा है आसक्ति, इसका मतलब होता है रुचि, ठीक है, और पाठ के कठिनाई से प्रभावित होता है। यदि पाठक में भाषागत, यदि पाठ में भाषागत दुरूहता का बोध होता है तो पठन कौशल निश्चय ही प्रभावित होगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं प्रभावित होंगी। अगर उद्देश्यों में कोई दिक्कत है या अगर रुचि ही नहीं है तो आप पढ़ नहीं पाएंगे, ये चीज़ें सारी चीज़ें प्रभावित करती हैं। विशिष्ट आवश्यकता, विशिष्ट आवश्यकता कक्षा इति संबद्धा भवति। विशिष्ट आवश्यकता वाली कक्षा किससे संबंधित होती है? पृथक तो नहीं होगी ना, पृथक अलग अलग हो गया यहाँ पे, ये तो नहीं होगी। अतिरिक्त अध्यापक मतलब एक्स्ट्रा क्लास हम करवाएंगे इनके लिए, तो ये भी नहीं होगा। सुसज्जित हो सकता था, लेकिन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, विभिन्न योग्यता, विभिन्न योग्यता युक्त छात्र कक्षा, यानी विभिन्न योग्यता वाले, ठीक है, मतलब क्लास में अगर कोई बच्चा विशिष्ट योग्यता वाला है तो उसके लिए यहाँ पे बेहतर क्या ऑप्शन होगा, विशिष्ट आवश्यकता कक्षा विभिन्नता योग्यता युक्त छात्र की कक्षा से संबंध होता है, क्योंकि किसी भी कक्षा, किसी भी कक्षा में छात्रों की योग्यता क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। तो यहाँ पे आंसर मिलेगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर बी।
किससे संबंधित होगी? विभिन्न योग्यता वाले छात्रों से। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, अध्यापकः नवीन कठिन शब्दार्थ स्पष्टीकुर्युः इतना अपेक्षते। ये क्वेश्चन नंबर उन्यासी मतलब अठहत्तर प्रश्न आपने पढ़ लिए हैं, नहीं देखे, पहली बार आपको ये वीडियो मिला है यूट्यूब पे, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर चुके होंगे, नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्यासी देखिएगा, सही जवाब मिलेगा। क्वेश्चन नंबर उन्यासी के लिए यहाँ पे क्या, संदर्भ संकेत द्वारा अर्थावबोधने बाधा भवति। कहा जा रहा अध्यापकः नवीन कठिन शब्दार्थम स्पष्टीकुर्यम, मतलब अध्यापक को नए कठिन शब्दों के अर्थों का स्पष्टीकरण करना चाहिए। इतना अपेक्षते, इतना अपेक्षते, यह तो सत्य है। अब इससे संबंधित कौन सा विकल्प सही होगा? तो आपको ऑप्शन मिल गया पहला, क्योंकि ऐसा शिक्षण कार्य अवश्य संभावी होता है, लेकिन प्रश्न के अनुसार संदर्भ संकेत के द्वारा अर्थ को जानने में बाधा जो है, कहा जा रहा है किंचित बाधा, ठीक है, संकेत द्वारा अर्थावबोधने, तो ये बाधा के रूप में देखने को मिलता है आपको। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे, समाविष्ट कक्षा यानी इंक्लूसिव एजुकेशन, जिसको आप हिंदी में कहते हैं समावेशी शिक्षा या समेकित शिक्षा, आश्रित निम्नलिखित युक्तेषु असमीचीन। अब जैसे ही आपको ये शब्द मिल गया असमीचीन, मतलब हो गया कि क्वेश्चन क्या है, निगेटिव है, मतलब कोई एक ऐसा ऑप्शन है जो समावेशी शिक्षा के बारे में सही नहीं है। पहला ऑप्शन है संगणक आधारित उपचारात्मक कार्येण सह संप्रेषणात्मक प्रविधीनाम अतिरिक्त सहायम, बिल्कुल। सर्वे छात्रा सुयोग्या भवेयु इत्यर्थ विविध संसाधन यानी विविध संसाधनों का प्रयोग सही है। तो यहाँ पे गलत ऑप्शन आपको देखना है, एक बार देखिए आप लोग क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर अस्सी सही जवाब मिलेगा यहाँ पे, विभिन्न विषयाणाम संदर्भे अनुकूलित संशोधित विकल्पात्मकम गतिविधियाँ। देखिए यहाँ पे आपसे पूछा रहा था असमीन है, तो समावेशी कक्षा में विभिन्न विषयों के संदर्भ में अनुकूलित संशोधित अनुकूलित संशोधित गतिविधियां जो हैं ये असमीचीन हैं, बाकी चीज़ें क्या है उपयुक्त हैं। भाई अतिरिक्त सहायक कार्य अगर आप कर रहे हैं, उपचारात्मक कार्य कर रहे हैं, सही है। सर्वे छात्रम सभी सभी छात्रों को हम क्या कर रहे हैं, विविध संसाधनों का प्रयोग कर रहे हैं, सही है। छात्रा हम स्वगत मतलब छात्रों के जो गुण हैं उनकी रुचियों को उनको भी आप क्या कर रहे हैं, विभिन्न अनुदेशन मूल्यांकन मूल्यांकन प्रणाली का प्रयोग करें, तो तीनों ऑप्शन पॉजिटिव हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि अनुकूलित संशोधित विकल्पात्मक, तो ये क्या है, असमीचीन होगा, आंसर आएगा डी। यत् किंचित पाठ्यते सदैव एवं अवगम्यते यतः, बताइए। अनौपचारिक वार्तालाप समय छात्राः सावधानाः भवन्ति, शिक्षकस्य सामाजिक स्तरः आर्थिक स्तरः भिन्नः भवति, छात्राः भिन्न योग्यता व्यक्तित्व सामाजिक पृष्ठभूमि युक्ता भवन्ति, कोऽपि छात्र कोऽपि अध्यापकः अथवा अधिगंता संस्कृत विषये पूर्णतः न निपुणः, मतलब कोई भी अध्यापक या अधिगंतक मतलब जानने वाला संस्कृत विषय में निपुण नहीं होता, ये भी बात सही है, ठीक है। यदि किंचित किसी पाठ में सदैव एव क्या होगा इसका मतलब? इसका मतलब ये होगा कि छात्रा भिन्न योग्यता व्यक्तित्व सामाजिक पृष्ठभूमिका होती है, कि छात्र जो होते हैं वो भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं, वैयक्तिक विभिन्नता उनमें पाई जाती है, अलग अलग योग्यता पाई जाती है और व्यक्तित्व सामाजिक पृष्ठभूमि से युक्त होता है। इसलिए यहाँ पे इस प्रश्न का आंसर मिलेगा आपको ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, शिक्षक का सामाजिक स्तर आर्थिक स्तर भिन्न होता है, लेकिन हमें क्या करना है, बाल केंद्रित शिक्षा में बालकों को सेंटर में रखना है। पठन समय विसंज्ञायाः अर्थः, पठन समय विसंज्ञायाः अर्थः यानी पठन समय, पठन समय अगर कोई दिक्कत आ रही तो वो क्या है बताइए। क्लिष्ट समस्या समाधानं कर्तुम, विश्लेषणं कर्तुम, अवगन्तुम च विदेश भाषा गन्तुम या फिर आईसीटी मध्ये प्रयुक्त क्रिया। आंसर मिलेगा आपको यहाँ पे क्लिष्ट समस्या समाधानं कर्तुम, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा क्वेश्चन नंबर बयासी के लिए। ये रहा पहला ऑप्शन। क्यों? क्योंकि पठन समय विसंज्ञा, इसका मतलब क्या हुआ, कठिन समस्या का समाधान करता है। पठन के समय विसंज्ञाया अर्थ कठिन समस्या का समाधान करना, मतलब पठन पढ़ने के समय अगर कोई विसंगति आ रही तो उसको क्या किया जाएगा, समस्या का समाधान किया जाएगा। ठीक है, विदेश भाषा नहीं है, विश्लेषण नहीं करेंगे हम, आईसीटी का प्रयोग नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे तुरंत उसका क्या करेंगे, कठिन शब्द आ रहा है जैसे आप पढ़ रहे हैं कुछ, तो उसका हम क्या करेंगे, समस्या का समाधान करेंगे। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर तिरासी, गृह कार्येषु मुख्य उद्देश्यः अस्ति। गृह कार्य का प्रमुख उद्देश्य क्या है? छात्राः गृहे नवीन पाठान् पठितुं रुचिं प्रदर्शयेयुः, अभिभावकाः जानीयुः यत् छात्राः विद्यालये किं किं पठन्ति, पठित पाठात् सॉरी पठित पाठान् अधिकृत्य अभ्यासं कुर्युः या फिर पठने छात्र रुचि वर्धनम। गृह कार्य देने का मुख्य उद्देश्य क्या है? छात्रे गृहे नवीन पाठों, मतलब छात्र जो है घर में नवीन पाठ के प्रति पढ़ने के प्रति उनकी रुचि प्रदर्शित हो, अभिभावक का मतलब अभिभावक भी जाने कि उनका बच्चा विद्यालय में क्या क्या पढ़ता है। ठीक है, पठित पाठान पढ़ने और पढ़ने से अधिकृत अभ्यास कार्य हो या फिर इनकी रुचि बढ़ेगी। पढ़ने से क्या होगा, गृह कार्य देने से क्या होगा, रुचि बढ़ेगी। आंसर मिलेगा यहाँ पे। देखिए हम होमवर्क क्यों देते हैं, जिससे बच्चे क्या करें और अधिक अभ्यास करें। ठीक है, लेकिन वर्तमान समय में होमवर्क का मतलब और बदल गया है। तो गृहकार्य का उद्देश्य क्या होता है, पढ़े हुए पाठ का अधिक से अधिक अभ्यास करना। शिक्षक द्वारा कक्षा में पढ़ाए गए विषय वह गृहकार्य में दिए गए जो गृहकार्य दिया जाता है उसका उद्देश्य ये होता है कि विद्यार्थी विद्यालय में पढ़ाए गए विषयों को घर पे भी अभ्यास करें, जिससे छात्र की भली भांति में चीज़ें समझ में आए। ठीक है, अभी वीडियो को स्किप मत करिएगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हिंदी के क्वेश्चंस तो हम कर ही लेंगे तो आप गलती कर रहे हैं। ठीक है, अब हम आपको हिंदी के क्वेश्चंस कराएंगे जो कि संस्कृत में ही पूछे गए हैं अलग अलग राज्यों की टेट परीक्षाओं में। यही प्रश्न आपको ट्रांसलेट करके पूछे जाते हैं संस्कृत में। तो थोड़ा सा आप इतना वीडियो देख ही डाले हैं बारह तेरह मिनट, थोड़ा सा समय और निकाल लीजिएगा। भाषा शिक्षण समावेशी कक्षा के लिए एक समस्या क्या है? छात्रों में समान रुचि का अभाव होता है। ये क्वेश्चन हम बीच में भी करा सकते थे, आपकी सुविधा के लिए हमने लास्ट में रखे हैं। नहीं इच्छा है तो मत देखिए। छात्रों में समान रुचि का अभाव होता है, समावेशी शिक्षा। छात्रों की योग्यताओं में असमानता होती है, उपयुक्त भाषा परिवेश का निर्माण नहीं हो पाता, सर्वानुकूल पाठ्य सामग्री का अभाव। जस्ट यही क्वेश्चन ट्रांसलेट करके आपसे पूछ लेगा तो आपको इसका मतलब भी पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अड़सठ आपके सामने सही जवाब मिलेगा यहाँ पे, सर्वानुकूल पाठ्य सामग्री का अभाव होता है। इस प्रकार से समावेशी कक्षा के लिए भाषा शिक्षण क्या है, एक प्रकार की समस्या है। ठीक है, छात्रों में समान रुचि का अभाव थोड़ी होगा, छात्रों में तो रुचि होती है। योग्यताओं में असमानता, देखिए यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है समस्या क्या है, ये पूछी जा रही है। समस्या मतलब एक तरीके से। प्रश्न संख्या उनहत्तर है यहाँ पे, संस्कृत शिक्षण की व्याकरण पद्धति के दोष में शामिल नहीं है। मतलब दोष क्या नहीं है यहाँ पे, तीन दोष होंगे, एक ऐसा होगा जो दोष नहीं होगा। तो तीन दोष कौन कौन से हैं? ये मनोविज्ञान के सिद्धांत के अनुकूल है, ये दोष है, ठीक है। अन्य पक्ष उपेक्षित होते, ये भी दोष है। व्यावहारिक ज्ञान नहीं रहती, ये भी दोष है। लेकिन ये विधि नीरस होती है, ये क्या है, दोष नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर उनहत्तर के लिए आपको आंसर मिलेगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, संस्कृत शिक्षण में कठिन उच्चारण वाली ध्वनियों के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? सक्रियता का सिद्धांत, क्रमबद्धता का सिद्धांत, इनमें से कोई नहीं, अभ्यास का सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर सत्तर, उच्चारण वाली बात आ गई, फिर से हम किस पे बल देंगे, अभ्यास पे, कि बच्चा अभ्यास करे बार बार। अभ्यास का सिद्धांत यहाँ पे इसका सही जवाब होगा। बालक के उच्चारण दोष का कारण नहीं है। बोली की भिन्नता, शारीरिक विकृति, ध्वनियों एवं उच्चारणों उच्चारण स्थानों का सम्यक ज्ञान, उच्चारणाभ्यास का अभाव। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, उच्चारण दोष का कारण नहीं है। तो तीन कारण होंगे यहाँ पे, एक ऐसा ऑप्शन होगा जो कारण नहीं होगा। उच्चारण दोष अगर बच्चा कर रहा है तो अभ्यास का अभाव है, ये कारण है। शारीरिक विकृति हो सकता है अभाव हो, बोली की विभिन्नता है, लेकिन ध्वनियों एवं उच्चारण स्थानों का सम्यक ज्ञान ये जो है कारण नहीं होगा उच्चारण दोष का। तो आंसर मिलेगा इकहत्तर का ऑप्शन नंबर सी, बोली की भिन्नता। बाकी जो ऑप्शन है ये उच्चारण दोष के कारण माने जाते हैं। चिन्ह के स्थान पर चिन्ह का प्रयोग कौन सा दोष, मतलब ये एक चिन्ह ऐसे लिखा है और यहाँ पे ऐसे लिखा जा रहा है। यहाँ पे देखिए ना जो है हा में यहाँ पे लगा है और यहाँ पे इधर से लगा है, तो ये क्या है? क्वेश्चन नंबर बहत्तर, अशुद्ध वर्ण विपर्य है, अशुद्ध आगम है, अशुद्ध मात्रा भेद है, अशुद्ध वर्णलोप है। ऐसे प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं संस्कृत में, सीटेट में भी। आंसर मिलेगा इस प्रश्न के लिए यहाँ पे अशुद्ध वर्ण विपर्य है, क्योंकि चिन्ह के स्थान पर चिन्ह मतलब हा और ना, ठीक है, यहाँ पे क्या है, वर्ण विपर्य है, ये आप पढ़िएगा क्या होता है। चिन्ह का चिन्ह होने पर अशुद्ध वर्ण विपर्य है, चिन्ह का अचिन्ह हो जाना अशुद्ध वर्णागम है। अगर वर्णागम पूछता तो अगर चिन्ह का अचिन्ह हो जाता तो वर्णागम होता, और चिन्ह का जब चिन्ह लिखा जाता तो वो क्या हो जाता, वो हो जाता अशुद्ध वर्णलोप। लेकिन यहाँ पे क्या है, वर्ण विपर्य है, पढ़िएगा इसको। निम्नलिखित में से कौन अशुद्ध वाचन का कारण नहीं है? वर्णों की ध्वनियों का ज्ञान न होना, प्रयत्न लाघव, उच्चारण संबंधी अभ्यास की कमी या फिर सस्वर वाचन। अशुद्ध वाचन का कारण। तिहत्तरवां प्रश्न।